देखिए क्वेश्चन है, यदि एक दुकानदार 50 परसेंट, बीस परसेंट, दस परसेंट का मुफ्त श्रेणी छूट देता है, यदि अंकित मूल्य पचास हज़ार रुपये है तो विक्रय मूल्य क्या होगा। इस तरह के क्वेश्चन को बनाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है कि देखिए जब जैस, जैसे ही आप एमपी से यानी कि आप विक्रय अंकित मूल्य से आपको विक्रय मूल्य निकालना होता है, जैसे कि अगर कहीं दिया हुआ है बीस परसेंट, कहीं भी दिया हुआ है अंकित मूल्य पाँच हज़ार रुपया, और अगर आपको इसमें और दस प्रतिशत का छूट दिया हुआ है तो आप अगर अंकित मूल्य ये विक्रय मूल्य अगर आप निकालते हैं तो पाँच हज़ार का आप दस प्रतिशत छूट दिया है, नब्बे बाई हंड्रेड अगर आप करते हैं तो आपको जो भी निकलता है यानी कि आप पैंतालीस सौ रुपया आपका विक्रय मूल्य निकल जाता है। तो इस तरह से यानी कि अंकित मूल्य से आप विक्रय मूल्य निकालेंगे, जैसे कि क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य निकलता है उसी प्रकार आप अंकित मूल्य से विक्रय मूल्य निकालेंगे। तो इस तरह से आप देखेंगे कि यहाँ छूट दिया हुआ है यानी पचास प्रतिशत का, बीस प्रतिशत का, दस प्रतिशत का। अगर आप फ्रैक्शन में देखेंगे तो पचास प्रतिशत का फ्रैक्शन होता है यानी कि पचास प्रतिशत का वन बाई टू, और बीस प्रतिशत का देखेंगे तो आ जाता है वन बाई फाइव, और दस प्रतिशत का आ जाता है आपको वन बाई टेन। अब देखिए कह रहा है कि अब इसको आपको फ्रैक्शन में करना है। देखिए यहाँ पर आपको एमपी लिखना है यानी कि मार्क प्राइस हो गया, और ये एसपी लिखना है यानी कि सेल प्राइस हो गया। मार्क प्राइस मतलब क्या, अंकित मूल्य, और सेल प्राइस मतलब कि आपका विक्रय मूल्य। अब देखिए पचास परसेंट का डिस्काउंट है, डिस्काउंट है का मतलब क्या हुआ कि डिस्काउंट है का मतलब हुआ कि दो से एक यानी कि कम हुआ रहा है, तो आप यहाँ दो लिखेंगे यानी कि जो मार्क प्राइस है दो रुपया, उसमें आपका डिस्काउंट हो रहा है एक रुपया का, तो आप, आ, आपका जो सेल प्राइस है वो एक रुपया हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पर देखिए मार्क प्राइस में अगर आप पाँच है यानी कि अंकित मूल्य आपका पाँच रुपया है तो डिस्काउंट करके आपका एक रुपया डिस्काउंट करके आपका चार रुपया हो जा रहा है। उसी प्रकार अगर देखेंगे आपका अंकित मूल्य अगर दस रुपया है और डिस्काउंट करके आपका नौ रुपया हो जा रहा है। अब आप यहाँ से यहाँ तक लकीर खींच देंगे और यहाँ क्या करेंगे, आप कोना कोनी जो भी कट रहा है उसको आप काट देंगे। तो देखिए दो दूनी चार कट रहा है और दो पंचे दस कट रहा है। इस तरह से आप काट देंगे, ऊपर नीचे नहीं काटेंगे, बस आपको कोना कोनी काटना है, ठीक है। अब आप यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे, जो बचा हुआ है तो पाँच पच्चीस हो जाता है और ये नौ हो जाता है। अब देखिए मार्क प्राइस मेरा दिया हुआ है यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपया, तो पच्चीस हज़ार रुपया को अगर आप ये पचास हज़ार रुपया, तो पचास हज़ार का आप इससे अगर डिवाइड करते हैं तो पच्चीस दूनी पचास यानी कि दो सौ आ जा रहा है, तो ये दो सौ को आप मल्टीप्लाई कर देंगे नौ से यानी कि अठारह सौ, अठारह सौ रुपया आपका जो है सेल प्राइस यानी कि विक्रय मूल्य आपका आ जाएगा। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को आप आसानी से बनाएंगे अगर इस फॉर्मेट में कहीं भी दिया रहे तो। आशा करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।